आवरली चार्ट है और देखिए यहाँ पे मोमेंटम मिस होने के कुछ सिग्नल आ रहे हैं। इस चीज़ को मैं आपको एक बार दोबारा से समझा रहा हूँ कि क्यों इस टाइप का मोमेंटम मिस होता है। देखिए ये जो आपका अप ट्रेंड चला रहा है मार्केट में, देख रहे हैं कि लगातार ये हाई पे हाई बना रहा है, एक हाई, दूसरा हाई, तीसरा हाई। लेकिन इस टाइप के हाई बनाने के बाद आप इस चीज़ को देखेंगे कि यहाँ पे इंडिकेटर में आपका निगेटिव diversion आ रहा है। आप देखेंगे कि यहाँ पे जो हाई बनाया, यहाँ पे, फिर यहाँ पे, तो ये तीनों जगह पे आप देखेंगे कि मोमेंटम इंडिकेटर rsi में आपका एक निगेटिव diversion दिख रहा है। तो ये जो निगेटिव diversion होता है ना, जैसे कि ये ऊपर की तरफ जा रहा है प्राइस, लेकिन इंडिकेटर में ये diversion नीचे की तरफ आ रहा है, तो ये थोड़ा सही सिग्नल नहीं होता है। और यहाँ पे वेट एंड वॉच करने का रणनीति होता है, क्योंकि ये देखिए ये तो मार्केट ऑलरेडी अप ट्रेंड में है और हमारा जो ट्रेड है वो अप ट्रेंड का ही है। लेकिन क्या होता है कि अप ट्रेंड में होने के बावजूद भी स्टॉक या इंडेक्स कंटिन्यू आपका ऊपर ही जाएगा, ये ज़रूरी नहीं है। और इसी के लिए यहाँ पे देखिए diversion का कॉन्सेप्ट भी समझना ज़रूरी है कि जब मार्केट में मोमेंटम में या फिर rsi में इस टाइप का diversion हो और इस टाइप से मार्केट ऊपर भी जा रहा हो तो इसमें कॉशियस हो जाना चाहिए। और यहाँ पे आप अगर कैंडलस्टिक फॉर्मेशन देखेंगे तो इवनिंग स्टार टाइप का भी फॉर्मेशन हो गया है। तो ट्वेंटी एम ए के नीचे अगर क्लोज करता है तो फिर से जो भी बाइंग की पोजीशन है उसको एग्जिट करना होगा, लेकिन जो मेजर बाइंग का पोजीशन एग्जिट होगा जब इस लेवल का ब्रेकडाउन होगा तभी। इससे पहले मार्केट अभी थोड़ा सा यहाँ पे धीरे धीरे करके ऊपर जा रहा है, तो जो क्वांटिटी है वो दोनों तरफ कंट्रोल में रहना चाहिए। बाइंग और सेलिंग साइड में भी अग्रेसिव ट्रेड नहीं होना चाहिए। सेलिंग का ये ट्रेड बन रहा है, लेकिन देखिए अप ट्रेंड में जब ट्रेंड उस टाइप का होता है ना, तो ट्रेंड के अगेंस्ट में ट्रेड लेना बहुत ही मुश्किल होता है और कम क्वांटिटी में लेना चाहिए। इसको यहाँ पर देखिए ट्रेंड को रिवर्स होने दीजिए, अगर इसको नीचे जाना है तो ट्रेंड को रिवर्स करेगा। उस टाइप का सिग्नल कुछ आ नहीं रहा है और उस टाइप का एक्सपेक्टेशन भी नहीं है। लेकिन अभी ये है कि मार्केट में ये आवरली चार्ट में थोड़ा सा यहाँ पे रेंज बना दिया और साथ में diversion भी आ रहा है, तो यहाँ पे कॉशियस रहना चाहिए, अग्रेसिव ट्रेडिंग नहीं होना चाहिए, नहीं तो बड़ा लॉस हो सकता है।